आज के इस वीडियो की माध्यम से मैं बात करना चाहूंगा इंडियन कोस्ट गार्ड की नियू एंट्री आहिए जिसके अंदर आपका एक डारेक्ट एसस भी होता है जो आपके परसेंटेज के बेसिस पर बुलाया जाता है जिसके अंदर आपकी दो स्टेज हो जाती है एक प अगर आप देखेंगे यूटिब के अभी मेरा एक पुराना वीडियो मिल जाएगा इसके अंदर मैंने PSB और FSB के पूरे प्रोसेस को संजा है था PSB और FSB के अगर हम बात करें इसमें जो major majority तो 90% यह बिलकुल SSB से ही मिलता है इस उनली जो आपको पूरी शीट मिल जाती है यहां पर बस वह आपकी विंडो आपकी स्क्रीन के उपर एक बार शो होता है कुछ सेकंड्स के लिए आपको सॉल्व करना है और यू आपका PSB में होता है अगर अगर आप फाइनल सेलेक्शन बोड की बात करें हो दाट इस मोरोल है सरी सिमिलर तो थी स्टैंडर्ड स्क्रीनिंग के बाद जो कांडिडेट हो जाता है अब इसी के दौरान मेरे तीन कांडिडेट्स रेकमेंड़े जिनके मैंने फोटो भी डाले ते चारू का फोट सब्सक्राइब तो थी स्टूडेंट्स वर पार्ट अव मैं एससबी कोर्स अलसो वर अबल तो क्लियर दी इंदिन कोष्ट गार एससबी अब मैं आप से बोल रहा हूं मेरा फिफ्टीन तयाने की कल मेरा एक न्यों को स्टार्ट हो एससबी का जो आप जॉइन कर सकते हो जि एक साल के अंदर एक्क्यावन रेकमेंडेशन के पास पहुंच गये हैं विच इंक्लूड वच्चे जो एक नहीं दो तीन बार रेकमेंड होई हैं लॉट अन वंडर्फूल रिजल्ट्स हैव कम साइवल डेफिनेट्ली आस्क्यू तो जॉइन दो सारे लिंक्स ले और लिंक दिस्क्रिप्शन में हैं डू जो इन दिस कोस्ट इस विल डेफिनेटली एल्प यू इंडियन कोस्ट कार्ट काउंकि इंडियन काउस्ट कार्ट इस वांडर्फूल एंट्री और इंडियन नेवी की तरह ही इसमें भी आपको काफी सारी चीजे मिलेंगी और सिंस इस अ ग्रोइंडियन आपको आपको अपर च्रूर्फ नहीं कर दाजा सकता है इसके अंडर आपको ताइम देना पड़ेगा प्रफॉस को समझना पड़ेगा धेन और ओली यू विल बे अब तो परफॉर्म इंडियन कोस्ट काई अगर मैंसर प्सब प्सब प्सफ FSP okay so this is certain thing which I wanted to talk about and kind you do join in thank you very much